हेलो माय डियर फ्रेंड्स, एक और नई वीडियो में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम आप लोगों को पैंट की चेन फिलाई जोड़ना बताएंगे कि पैंट की चेन फिलाई किस तरह से जोड़ी जाती है और क्या सही तरीका होता है पैंट की चेन फिलाई जोड़ने का। तो दोस्तों, कई बार ऐसा होता है कि कुछ बिगनर लोग होते हैं और, और कुछ लोग काम को थोड़ा बहुत जानते हैं, लेकिन जब वो चेन फिलाई को जोड़ते हैं तो चेन फिलाई उनकी जो है वो सही नहीं जोड़ती है, जिससे इसमें ये प्रॉब्लम आने लगती है। कभी तो हमारी ये बेल्ट इस तरह से ऊपर हो जाती है इस तरह से, और कभी बेल्ट हमारी इस तरह से नीचे की तरफ हो जाती है, इस तरह से हो जाती है, कभी इस तरह से हो जाती है क्रॉस में। तो फ्रेंड्स, कई बार कई बार तो ऐसा होता है कि यहाँ पर इस तरह से सिलवट हो जाती है और यहाँ पर भी जो हमारा सेंटर है वो भी हमारा सही से नहीं आ पाता है। तो ये सारी जो प्रॉब्लम होती हैं वो किस तरह से ठीक हो सकती हैं और क्या तरीका होता है इसका, तो आज की इस वीडियो में हम आपको फुल डिटेल के साथ समझाने वाले हैं। यदि आपकी ये प्रॉब्लम आती है तो आप इस वीडियो को पूरा देखिएगा, आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी, कभी भी ये प्रॉब्लम नहीं आएगी। पैंट की साइडें हैं वो इस तरह से लगाकर रख ली हैं। यहाँ पर जो है हमारा मार्जिन इतना निकाल कर हमने लगाया है क्योंकि मार्जिन को हम इस तरह से फोल्ड करते हैं। तो दोनों पार्टों को हमने इस तरह से जोड़ लिया है। जोड़ने के बाद ये जो हमारा पार्ट है वो है चेन वाला, जो हमारा राइट साइड वाला पार्ट है, तो इसमें हमारी चेन अटैच होती है, और जो लेफ्ट साइड वाला पार्ट होता है वो हमारा इस तरह से ये फिलाई हमारी अटैच होती है। तो इन दोनों पार्टों की हमने साइडें लगा ली हैं और belt वगैरह हमने इसकी लगाकर तैयार कर ली है। अब इसकी हम चैन फिलाई और सेंटर जोड़ना बताएंगे किस तरह से हम जोड़ेंगे। तो ये जो हमारा फिलाई वाला पार्ट है, यानी जो हमारा लेफ्ट साइड वाला पार्ट है, इस पार्ट को हमें सबसे पहले तो सीधा करना होता है। इस तरह से हम सीधा करेंगे। सीधा करने के बाद इसको हम इस तरह से पकड़ेंगे और जो हमारा राइट साइड का पार्ट है इसके अंदर हम यहाँ से डाल देंगे इस तरह से। इस तरह से हम इसको डाल देंगे। डालने के बाद फ्रेंड्स हमें क्या करना होता है, जैसे हम यहाँ पर जो हमने मार्क किया हुआ है यहाँ पर हम इस तरह से मार्क को उठा लेते हैं और यहाँ पर हम एक कच्चा सिलाई डाल लेते हैं। जैसे हम यहाँ से इस तरह से बराबर रखते हैं और यहाँ से हम कच्चा डाल लेते हैं। ये सिर्फ हम थोड़ा सा हमारा पार्ट खिसके ना, इसलिए हम कच्चा पहले डाल लेते हैं। तो इस तरह से हम लगा लेते हैं। ये तो हमने इस तरह से इसको जोड़ लिया है। जोड़ने के बाद ये हमारा इस तरह से अटैच हो गया। मेन काम हमारा ये है, यहाँ पर हम समझेंगे कि इसको हम किस तरह से जोड़ते हैं। तो हम सबसे पहले क्या करेंगे, यहाँ से सबसे पहले तो हम दोनों पार्टों के दर्ज को चीरेंगे यहाँ से इस तरह से। इस वाले पार्ट को भी हम चीर लेते हैं और यहाँ से सबसे पहले तो आपको यहाँ पर सेंटर को मिलाकर पकड़ना है। यहाँ पर इस पहला काम तो आपको ये करना है कि यहाँ पर आप सेंटर मिलाकर और यहाँ पर टाँकी बांध लेंगे।
तरह से आपको टाँकी बांध लेनी है, जिससे ये होगा कि आपकी जो ये सिलाई है वो इधर उधर नहीं खिसकेगी। इस तरह से आप देखेंगे ये जो सिलाई है, ये वाला मार्जिन और ये वाला मार्जिन हमारा इस तरह से बराबर रहता है। और हम इस वाली जो चैन की फिलाई है इस तरह से बेल्ट को यहाँ से पकड़ लेते हैं बराबर। इस तरह से बेल्ट को हम यहाँ से बराबर पकड़ लेते हैं। बराबर पकड़ने के साथ साथ आपको ये ध्यान रखना है कि ये जो हमारा मार्जिन है, ये वाला, ये जो आपको फिलाई दिख रही है, इस फिलाई से दो से तीन सूत जो हमारा ये चैन है वो अंदर की तरफ रहती है, इस तरफ रहेगी। यदि आप चैन को यहाँ पर अटैच करेंगे तो आपकी चैन चमकने लगेगी, आप इससे अंदर कर देंगे तब भी आपकी प्रॉब्लम हो जाएगी, तो आपकी चैन बहुत अंदर हो जाएगी, तो बेल्ट में आपकी सिलवट आ जाएगी। तो आपको ना ही इसको बाहर ज़्यादा करना है और ना ही ज़्यादा अंदर करना है, इसको हमें सेंटर पर ही रखना है। तो हम यहाँ से इस तरह से बेल्ट को ऊपर से नाप कर देख लेते हैं। नापने के बाद हम यहाँ से नीचे से इस तरह से मिलाते हैं और यहाँ से इस तरह से ये हमारी सिलाई ये वाली है और ये है दो से तीन सूत हमारी अंदर की तरफ है। और इसके बाद हम यहाँ से इस तरह से इसको रखते हैं और इसमें हम सिलाई लगाते हैं। एक बार हम इसको चैन को बंद करके एक बार ये चेक कर लेते हैं कि जो हमारे चैन का सेंटर है, यानी जो हमारी बेल्ट का सेंटर है वो बराबर है कि कम ज़्यादा है। तो यहाँ से इस तरह से हम इसको रखेंगे और यहाँ से इस तरह से देखिए दोस्तों हमारे बेल्ट का सेंटर एकदम बराबर आया हुआ है। अब इसके बाद हम क्या करेंगे, नीचे जो हमने सिलाई जो छोड़ी हुई थी इस पर हम सिलाई लगाएंगे। तो हम यहाँ से इस तरह से रखेंगे, यहाँ से तो हमने सिलाई की सिलाई लगाई हुई है, यहाँ से ही स्टार्ट करेंगे इस तरह से। और ये जो पार्ट है ये इस तरह से हम कट कर लेंगे, थोड़ा सा ही रखना है और नीचे के पार्ट को हमें इस तरह से फोल्ड करना है। फोल्ड करने के बाद यहाँ से इस तरह से रखेंगे और यहाँ पर सिलाई लगाएंगे। एक सिलाई हम यहाँ से लगाएंगे, फिर हम इसको हटा लेंगे, इस पर हम डबल सिलाई लगा लेते हैं। इसके बाद हम इसकी सिलाई लगा लेते हैं, फिर हम आपको दिखाते हैं। इस तरह से सिलाई लगाने के बाद अब हम क्या करेंगे, इनको हम सीधा कर लेते हैं। तो जो पार्ट हमने डाला हुआ था उसको हम इस तरह से निकाल लेते हैं और इस तरह से सीधा कर लेते हैं। अब हमें इसमें जो है सिलाई लगानी है, ऊपर से सिलाई बनानी है। तो हम किस तरह से बनाएंगे, तो हम इस तरह से इसको रखते हैं, इस तरह से इसको डाल लेते हैं। डालने के बाद फ्रेंड्स आपको क्या करना है, ये जो आपका मार्जिन है जो आपने यहाँ पर कच्चा किया हुआ था, तो इस मार्जिन को इस तरह से बराबर करना है। बराबर करने के बाद यहाँ से हम इस सिलाई लगाना स्टार्ट करेंगे। तो हमें सबसे पहले तो यहाँ टाँकी बांधनी है, ठीक है। और यहाँ तक तो हमने जो है सिलाई की सिलाई लगाई हुई है, यहाँ से स्टार्ट की हुई है, तो यहाँ तक तो हमें सिलाई लानी है।
तो यहाँ तक हम सिलाई लाए। सिलाई लगाने के बाद फ्रेंड्स बहुत से लोग क्या करते हैं, ऊपर से सिलाई लगाते हैं, लेकिन ऊपर से जब आप सिलाई लगाएंगे तो आपकी एक बार मिस्टेक हो सकती है, लेकिन आप जब नीचे सिलाई लगाएंगे तो आपकी जो नीचे से राउंड है वो अच्छी तरीके से बन जाता है। तो इस तरह से आप राउंड देते हुए सिलाई लगाएंगे। तो इसमें क्या करेंगे, एक जो हमारी फ्लाई होती है ये वाली, जिसमें हम चैन को अटैच नहीं करते, इस फ्लाई को तो हम निकाल लेते हैं इस तरह से, और जो चैन का हमारा लॉक होता है उससे नीचे हमें सिलाई लगानी होती है। तो हम यहाँ से इस तरह से रखेंगे। कपड़े को आपको अच्छी तरीके से साध लेना है और यहाँ पर धीरे से आपको इसमें सिलाई लगानी है राउंड में इस तरह से, यहाँ तक इस तरह से राउंड में सिलाई लगा लेंगे। और सिलाई लगाने के बाद अब इस चैन को हमें खोलना है इस तरह से। खोलने के बाद ये जो मार्जिन है इस मार्जिन को हमें अंदर की तरफ कर देना और ये जो पार्ट है इस पार्ट को आपको अच्छी तरीके से मिलाकर पकड़ लेना है। आप इस वाले पार्ट को बिल्कुल भी ढीला नहीं करेंगे। यदि आप इस वाले पार्ट को ढीला कर देंगे तो आपकी जो फ्लाई में है वो सिलवट आ जाएगी, यहाँ पर नम आ जाएगी। जैसे हम इसको एक बार दिखा देते हैं, इस तरह से हम इसको खोल देते हैं और इसको खींच देते हैं तो यहाँ पर खिंचाव आ जाएगा। तो आपको दोनों पार्टों को इस तरह से मिलाकर रखना है और बराबर ही इसको पकड़कर सिलाई लगानी है। और जैसे आप पीछे हाथ लगाना चाहें तो वो भी लगा सकते हैं। तो इस तरह से तो पहली तो सिलाई हमारी इस तरह से लग जाती है और यहाँ पर हम इस तरह से बंद करके और यहाँ पर हम आपको इसकी टाँकी भी जो सेंटर है वो भी हम आपको दिखा देते हैं। तो एक सिलाई तो आपको इस तरह से लगानी है। अब इसमें हम दूसरी सिलाई लगाएंगे। तो ये जो मार्जिन हमने हटाया हुआ था इस मार्जिन को हम इस तरह से बराबर करेंगे और बराबर करने के बाद इसमें हम दूसरी सिलाई लगाएंगे। तो हम यहाँ से लेकर और यहाँ तक दूसरी सिलाई लगाते हैं, जिससे हमारी सिलाई जो है पीछे की तरफ मार्जिन हटता नहीं है, जिससे हमारी बद्दी नहीं लगती है और हमारी मजबूत भी रहती है। तो आपको इस तरह से सिलाई लगानी है। तो इस तरह से ये हमारी सिलाई एकदम अच्छी तरीके से बन गई है। अब इस पैंट को हम सीधा कर लेते हैं, फिर अब आपको दिखाते हैं। देखिए दोस्तों, ना ही हमारी बेल्ट ऊपर है ना ही नीचे है। तो इस तरह से जब हम बेल्ट को ज्वाइंट करेंगे तो इस तरह से जो हमारी बेल्ट है वो आराम से सेंटर पर आ गई है। तो बहुत से लोगों को क्या होता है, बेल्ट इस तरह से नीचे की तरफ हो जाती है और बहुत से लोगों की बेल्ट इस तरह से ऊपर की तरफ हो जाती है। तो जैसे आपकी ये प्रॉब्लम आती है तो यदि आप इस तरह से बेल्ट को लगाएंगे तो आपकी ये प्रॉब्लम नहीं आएगी, ना ही बेल्ट आपकी इस तरह से ऊपर हो जाएगी और ना ही बेल्ट आपकी इस तरह से नीचे की तरफ आएगी। तो इस तरह से आपको फ्लाई को जोड़ना है। जोड़ने के बाद अब इसमें हुक लगाएंगे। तो हुक किस तरह से लगाएंगे, तो यहाँ से तो हमारा ये अटैच हो गया है। अटैच करने के बाद हमें क्या करना है, यहाँ से इस तरह से रखेंगे और यहाँ पर हम हुक लगा लेंगे।
और इसमें हम जो है हाई लगा लेंगे। तो फ्रेंड्स आपको अच्छी तरीके से समझ में आ गया होगा, फिर भी आपको कहीं पर डाउट है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। तो फ्रेंड्स इस तरह से हमारी जो फ्लाई है वो बनकर तैयार हो जाती है। आपको अच्छी तरीके से समझ में आ गया होगा। यदि आप इस तरह से फ्लाई बनाएंगे तो आपकी फ्लाई में कोई भी मिस्टेक नहीं आएगी। फ्रेंड्स उम्मीद करता हूं कि आपको अच्छी तरीके से समझ में आ गया होगा। आपके मन में कोई भी डाउट है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए दीजिए इजाजत। Thanks for watching.